अख्लेश का वार मायवती का करारा पलटवार भतीजे पर सवाल मायवती का वचा भतीजे पर मायवती और अख्लेश में चंद 2024 के सबसे बड़े दंगल यानी लोकसवा चुनाप के पीज विएस्पी सुप्रियमो मायवती के अपने भतीजे आकाश आनंद को पार्टी के कॉडिनेटर पस से हटाये जाने पर यूपी की सियासत में उबाल आ गया चुनावी सर्वगर्मी के बीच समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष अख्लेश यादम ने बिना देरी की उए मुद्दे को लखका और मायवती पर निशाना सादा अख्लेश ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर लिखा की बियस्पी ने संगठर में बदलाव का जो भी कदम उठाया है वो उनकी पार्टी का आंतरिक विशे है दरसल इसके पीछे असली कारण ये है कि बियस्पी को एक बी सीट आती हुई नहीं दिख रही है क्योंकि बियस्पी के अधिकांच पर्मप्रागर समर्थ तक भी इस बार समिधान और आरक्षण को बचाने के लिए इंग्या गठवंदर को ही वोट दे रहे है इधर अख्लेश ने हमला बोला तो दर मायवती ने भी बिना देरी किये हुए अख्लेश यादब को उनकी ही भाषा में जवाब देते हुए उनसे अपनी ही पार्टी पर फोकस रहने की नसियत दे डाली मायवतीन अख्लेश पर पलजवार करते हुए सोशल मीडिया एक्स पर लिखा की बीएसपी सुन्गेठन में क्या कुछ चला है इस पर धोर दली दिरोधी समाजवादी पार्टी अगर कोई किप्टी और चिंता नहीं करे तो भेतर इसके बदले एसपी नेतुरत को चुनाव में उतारे गए उनकी अपने परिवार और उनके यादा समाज की प्रत्याशियों का क्या हाल है इसकी केवल चिंता करें क्योंकि उन सब का हाल पे हाल है इससे पहले भुजन समाज पार्टी की रास्टी अध्यक मयावदी ने तीसे चरनटी वोटिंग खत्म होने के बाद अपने भतीजे आकाश आनन से अपने उत्राधिकारी और पार्टी के नैशनल कोर आडिनेटर की जिम्मेदारी वापस ले ले ली थी और इसके पीछे मया पासान चिल गया